हे गाइस, सभी का बहुत बहुत स्वागत है चैनल में फिर से। और गाइस बहुत बड़ा रिलीफ, फाइनली वापस आ चुका हूँ घर और फाइनली अपने आईपैड से ये वीडियो जो है वो शूट कर रहा हूँ। तो क्वालिटी की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ऑडियो में मेरे ख्याल से लास्ट 10 दिन जितने भी वीडियोस आए थे उस हिसाब से बहुत बेटर होगा। सो गाइस आज के वीडियो में हम लोग TH9 में कम बैक कर रहा हूँ, TH9 पे। यस, मेरे को पता है जब से मैं घर से बाहर गया था एक भी TH9 की वीडियो नहीं आई, जो भी आई थी सारी TH12 and 11 की वीडियोज़ आई थी, बट मैं थोड़ा थोड़ा खेल रहा था TH9 भी। तो फाइनली मैं वापस आ चुका हूँ और करने के लिए बहुत कुछ आप देख सकते हो, सारे बिल्डर्स फ्री हैं, लैब भी खाली है भाई साहब। यहाँ पे आप देख सकते हो रिजल्ट्स अभी तक मैंने पिक नहीं किए मेरे मैजिक आइटम्स, जो कि हमें इस वीडियो में पिक करना पड़ेगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है यहाँ पे, gold pass guys, gold pass 20 minute में ये सीजन जो है वो एंड हो रहा है। मतलब कल की वीडियो एक ब्लास्ट होने वाली है। कल हम लोग परचेज करेंगे गोल्ड पास, कल के वीडियो में हम परचेज करेंगे टाउन हॉल 12 एंड 11 दोनों अकाउंट जो मेरा हर सीजन में परचेज करता हूँ, game changer and Optimus Prime, दोनों अकाउंट्स हम परचेज करेंगे और कुछ इंटरेस्टिंग करेंगे। आपको पता भी है वैल्करी क्वीन टाइप की एक स्किन आने वाली है जो कि मैंने आपको पहले ही दिखाया है, और उस स्किन को लेके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं। तो आने वाला सीजन एक ब्लास्ट होने वाला है गाइज। और एक छोटा सा सरप्राइज और भी है, एक बहुत ही शानदार पैकेज मैंने रिसीव किया है, एक ब्रांड न्यू पैकेज, एक ब्रांड न्यू, मैं अभी थोड़ा सा उसे सीक्रेट रखना चाहता हूँ, मैं बहुत जल्द उसे अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, तो उसके लिए भी स्टे ट्यून्ड क्योंकि वो बहुत स्पेशल वीडियो होने वाली है। तो चलिए फटाफट आज की वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। एंड काफ़ी सारा लूट ऑलरेडी है हमारे पास और गेन भी करना है काफ़ी सारा। मैं पहले सोच रहा था कि लैब में कुछ लगा दूं, बट मेरे को कुछ मिल ही नहीं रहा है, मतलब इतना डार्क है नहीं मेरे पास कि मैं लैब को बिजी करवा पाऊँ। बट मैं एम लेके चल रहा हूँ कि मैं I think minion या फिर पॉइजन दोनों में से एक ही करना पड़ेगा, क्योंकि एलिक्सर का तो कुछ है नहीं, बाकी सब कर चुके हैं। तो I will go with minion और पॉइजन, डिपेंडिंग कि मैं कितना लूट निकाल पाता हूँ। एंड गोल्ड वगैरह है थोड़े पास, बट हमारे जितने भी डिफेंस है सब कुछ अपग्रेड हो चुके हैं, तो डिफेंस के नाम पे कुछ अपग्रेड करने को नहीं है। क्या करेंगे ये भी सोचने वाली बात है। मैं एक बार कल एक काम करता हूँ, यहाँ पे सजेशन लेता हूँ, और डार्क स्पेल फैक्ट्री का एक सजेशन मेरे को यहाँ पे मिल रहा है, तो I think मैं डार्क स्पेल फैक्ट्री को अपग्रेड पे लगा देता हूँ, बस लगा देता हूँ, ठीक है, रहने देते हैं। एंड let's see, अब चलते हैं टैक्स वगैरह पे और वापस आके जब कैलकुलेट करेंगे कि कितना लूट है, कि क्या कुछ है, और उसके बाद डिसाइड करेंगे कि हमें क्या करना चाहिए। तो चलिए, जब तक कि मैं एक अच्छा बेस ना ढूंढ लूँ जहाँ पे डिसेंट सा लूट है, मैं वापस आता हूँ एंड आके अटैक करेंगे और let's see कितना लूट मिल पाता है। ओके लेडीज एंड जेंटलमैन, बहुत अच्छा गोल्ड, बहुत अच्छा एलिक्सर। वैसे अभी मैंने लेडीज एंड जेंटलमैन कहा, मेरे को नहीं पता कोई लेडीज़ ये वीडियोस देख रही है नहीं या देख रही है, अगर देख रही है तो ज़रूर कमेंट डाउन बिलो। मतलब कोई रीज़न नहीं है, ऐसे ही मज़ा आता है अगर कोई देखता है तो। तो चलिए फटाफट इस बेस पे अटैक करते हैं। और यहाँ पे एक बेबी ड्रैगन, उसी के साथ एक बेबी ड्रैगन यहाँ पे ड्रॉप कर रहा हूँ। I don't know CC में क्या है, एक बार चेक करते हैं। पिक है, कोई बात नहीं। नॉर्मली मेरे को बॉलर्स मिलते हैं और बॉलर्स अगर मिलते हैं तो बहुत अच्छी बात हो जाती है मेरे लिए। वॉल ब्रेकर का मैं सोच रहा था, बट मेरे को एक चीज़ ध्यान पर रखना चाहिए कि टाउन हॉल 9 है और टाउन हॉल 9 में वॉल ब्रेकर नहीं होते हैं। ओके, Oh my god, oh my, okay चलो बाल बाल बचा मैं तो। यहाँ पे किंग क्वीन एंड दो पेका मेरे and some more wizards. Come on यार, कम ऑन। यहाँ पे एक फ्रीज सॉरी हील करना पड़ेगा क्योंकि ये विजर्ड टावर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था वहाँ पे। तो चलो guys, oh my god guys, wizard सारे, oh my god, okay so wizard सारे बाहर आ चुके हैं। I have no idea कि क्यों वो बाहर क्या कर रहे हैं, बट I think यहाँ पे एक विजर्ड मेरे को और ड्रॉप कर देना चाहिए। एंड इसीलिए बॉलर्स की ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए पर्टिकुलरली इसी चीज़ के लिए बॉलर्स की बहुत ज़्यादा। अरे यार ये जायंट्स कहाँ, जायंट्स है भी या नहीं? इतने सारे जायंट्स मैंने ड्रॉप करे थे, कहाँ गए सारे जायंट्स? और ये तो एक डेड बेस भी था, मतलब क्या हो क्या रहा है यहाँ पे मेरे को कोई आइडिया नहीं है। चलो कोई बात नहीं, अभी भी 3-3 पेका है हमारे पास और I think enough होना चाहिए। Let's see, यहाँ पे ड्रॉप कर रहा हूँ एक रेज विजर्ड। तो भाई क्या कर रहे हैं यार विजर्ड्स, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। किंग क्वीन बहुत ही अच्छे पोजीशन होल्ड करके बैठे हुए हैं, पेका बहुत अच्छा काम कर रहा है। यहाँ पे एक विजर्ड मैंने और ड्रॉप कर दिया है, ये जायंट गया, क्वीन रेज के अंडर है which is good. और कोई स्पेल मेरे पास बचा नहीं है कि मैं यूज़ करूँ। अब दोनों पेका एंड क्वीन के ऊपर डिपेंड कर रहा है, क्वीन की एबिलिटी भी पॉपअप कर लेनी पड़ेगी मेरे को। किंग यहाँ पे वॉल ब्रेक क्यों कर रहा है बेवकूफ़? ओके फाइनली किंग ने ये डिसाइड किया कि चलो अब वॉल नहीं ब्रेक करेंगे, बाहर आते हैं, which is good, which is nice. और क्वीन डाउन, ओके कोई प्रॉब्लम नहीं है, टाइम की कोई कमी नहीं है गाइस, टाइम बहुत सारा पड़ा है हमारे पास। एक विजर्ड भी है जो कि मैं बाद में थोड़ा दिमाग लगा के ठंडा दिमाग से मैं यूज़ करने वाला हूँ ये विजर्ड। यहाँ पे अभी फिलहाल किंग एबिलिटी भी यूज़ करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये कैनन जो है ये बेचारा पेका के ऊपर लॉक्ड है, मेरे ख्याल से मैक्स पेका जो मेरे सीसी में था उसके ऊपर लॉक्ड है, जो कि मेरे लिए अच्छी बात है, which is good for me guys. अब फाइनली मैं बारबेरियन किंग का यहाँ पे एबिलिटी पॉपअप कर रहा हूँ and I guess okay देखते हैं, अभी थोड़ा होल्ड पे रखता हूँ मैं, विजर्ड को ड्रॉप नहीं कर रहा हूँ क्योंकि दोनों पेका मेरे अच्छे से टैंक करे जा रहे हैं तब से। एंड फाइनली I think ये आर्चर टावर में निकल जाएगा और लास्ट विजर्ड जो है मैं यहाँ पे ड्रॉप कर रहा हूँ गाइज। ओके सीसी का मेरा मैक्स विजर्ड, उसने बहुत कमाल का काम किया है। और ये wizard, oh my god, okay ओ कहाँ, ओके सो यहाँ पे इस विजर्ड को थोड़ा हेल्प किया जाए। ओके तो विजर्ड को काफ़ी अच्छा हेल्प मिला है और ये बेचारा विजर्ड अंदर आ चुका है, बट पता नहीं कब तक बच पाएगा ये। Come on wizard versus wizard, एक और एक शॉट, ओ कम ऑन एक, oh no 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 no, but अभी भी जायंट है, पेका है, तो ये ईजिली, अरे बेवकूफ़, ओ my, ये क्या है? ये विजर्ड तो यहाँ पे आके मार सकता था, बट यहाँ पे क्या कर रहा है ये, क्या बताऊं यार, पता नहीं ये विजर्ड्स का दिमाग पता नहीं क्या काम करता है ये लोग, पता। बट जो भी है गाइस, यहाँ पे लूट हमें काफ़ी अच्छा मिल गया है और which is good. चलो सीजन पास से यहाँ पे भी रिवॉर्ड्स मिल रहे हैं, बट किसी काम के नहीं है ये। इसे मैं 10 जेम्स मिलेंगे ना मेरे को, yes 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 yes. Okay so ये अटैक काफ़ी अच्छा रहा, हमने अच्छा लूट निकाला। और एक चीज़ मैंने गलती यहाँ पे ये करी है कि मैंने बूस्ट पे नहीं लगाया, जो कि बहुत गलत बात है। तो यहाँ पे मैं बूस्ट कर देता हूँ, ओके फाइन। तो यहाँ पे एक बार रिजल्ट्स में चेक करके देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें हमें यहाँ पे कलेक्ट करनी है। फाइन, सो यहाँ पे मेरे को दिख रहा है कि एक book of spell, okay fine, okay एक काम करते हैं, बुक ऑफ स्पेल ना, तो बुक ऑफ स्पेल एक I think book of मैं करूँ तो करूँ क्या यार। ओके सबसे पहले यहाँ पे ट्रेजरी से थोड़ा लूट कलेक्ट कर लेते हैं। ओके कम ऑन, 47,000, मतलब यहाँ पे पॉइजन 50,000 का है, मतलब एक और रेड अगर मैं अच्छा रेड कर लेता हूँ तो यहाँ से मेरे को मिल जाएगा अच्छा खासा डार्क एलिक्सर, और उसके मदद से मैं पॉइजन को बुक ऑफ स्पेल यूज़ करके मैक्स कर सकता हूँ। और फिर मैं स्पेल बुक ऑफ स्पेल ही लूँगा यहाँ से, book of building sorry book of hero लूँगा यहाँ से, और बाकी सारे मैनेज कर लेंगे। तो चलिए फटाफट एक और अटैक किया जाए। उससे पहले मेरे को सीसी चाहिए होगा और मेरी आर्मी भी रेडी हो रही है, हीरोज रीजनरेट हो रहे हैं बेसिकली। तो एक छोटा सा ब्रेक ले लेता हूँ, वापस आते ही फिर से अटैक करेंगे और इस बार मैं ये रिवॉर्ड्स भी कलेक्ट कर लूंगा। तो चलिए फटाफट वापस। ओ my God guys, ये बेस मेरे को मिला था, मैं बेस सर्च करके थोड़ा साइड गया था। ओ my God ये क्या हो रहा है। चलिए जल्दी फटाफट अटैक करते हैं। मैं थोड़ा कॉन्फिडेंट हूँ, मैं थोड़ा कॉन्फिडेंट इसीलिए हूँ कि मेरे पास सीसी में बॉलर्स है, मैं टाइम रहते ये अटैक फिनिश कर सकता हूँ। Let's see क्या होता है गाइज, मैं ये मिस नहीं करना चाहता। तो कम ऑन किंग क्वीन, मैं सब कुछ जल्दी जल्दी डिप्लॉय करूँगा। मैं लेट नहीं होना चाहता। कम ऑन यार, कम ऑन, हम कर सकते हैं ये। यहाँ पे 2 वॉल ब्रेकर मैं और सेंड कर रहा हूँ। अभी भी 1.5 मिनट बचा है अटैक में गाइज, अभी भी 1.5 मिनट अटैक में बचा हुआ है। और बॉलर्स जब तक रहेंगे, बॉलर्स जब तक मैदान में रहेंगे तब तक ये अटैक कोई नामुमकिन है नहीं। I think ये क्वीन थोड़ी प्रॉब्लम कर रही है बट इतना भी ज़्यादा नहीं। कम ऑन कम ऑन, यहाँ पे एक हील ड्रॉप कर रहा हूँ, उसी के साथ एक रेज। I think कि मैं थोड़ा सा आगे ड्रॉप करूँ, I don't know. एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे एक बेबी ड्रैगन है मेरे पास जो ड्रॉप करते हैं। कुछ विजर्ड्स मैं अंदर डाल रहा हूँ एंड किंग की एबिलिटी यहाँ पे यूज़ करते हैं। बॉलर्स यार इधर उधर भटक क्यों रहे हो, एक जगह जाओ ना। यहाँ पे रेज करते हैं। Come on guys, come on bowlers. ये अटैक जो है ये होगा या नहीं होगा ये बॉलर्स के ऊपर डिपेंड कर रहा है। I think हो जाएगा यार, ये आराम से हो जाएगा। ओके, फाइनल हील यहाँ पे ड्रॉप करेंगे क्योंकि जायंट्स जो हैं वो थोड़े ड्राई हो रहे थे, उसी के साथ बॉलर्स भी हैं। I think easily यार, हम सोच रहे थे थोड़ी देर पहले, मैं सोच रहा था कि पता नहीं हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। ईजिली 1 मिनट वेस्ट होने के बाद भी 30 सेकंड्स रहते ये अटैक हम फिनिश कर रहे हैं। मतलब आप सोच सकते हो यार कि क्या चल क्या रहा है यार, बड़ा मज़ा आ रही है अटैक्स करने में मेरे को। लूट की क्वांटिटी जो है वो भाई ऑसम। सो यहाँ पे एक बहुत ही ऑसम लूट निकाला हमने और क्वीन जल्दी आके निकाल दो इस ड्रिल को। Come on queen, come on, okay come on. So यहाँ पे बहुत सही गोल्ड एलिक्सर, डार्क एलिक्सर, मतलब किसी चीज़ की यहाँ पे अटैक पे कमी थी ही नहीं, तो निकाल दिया हमने ये। और उसी के साथ बोनस भी थोड़ा सा मिल गया हमें। यहाँ पे और भी थोड़ी चीज़ें मिल रही हैं। वाओ, ये डार्क एलिक्सर मेरे को बहुत ज़्यादा चाहिए था। कम ऑन। सो अभी सीन ये बना है गाइस, गोल्ड काफ़ी है, डार्क एलिक्सर काफ़ी है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, डार्क एलिक्सर के यहाँ पे जाके हम पॉइजन को अपग्रेड करेंगे एंड फिनिश करेंगे इसको बुक से। वाओ, ओके। अब जाएंगे रिजल्ट्स में और पिक करेंगे हमारे रिजल्ट्स। यहाँ पे मैं क्या लूँ, clock tower potion maybe, okay ये लेते हैं, पावर पोशन लेते हैं। यहाँ पे जेम्स, यहाँ पे क्या लिया जाए, यहाँ पे ये हीरो पोशन शायद वॉर में काम आए। Gems obviously, book of spell, वैसे फाइटिंग लेके अच्छा होता बट अब क्या कर सकते हैं यार, फाइटिंग को तो मैं इन्वेस्ट ही नहीं कर सकता। ओके मैं मिनियन कर सकता था, चलो अब जो गलती हो गई है उसको तो सुधार नहीं सकते। यहाँ पे बुक ऑफ हीरो, ओके कम ऑन, तो सारी चीज़ें आ चुकी हैं हमारे पास और अब थोड़ा गोल्ड इन्वेस्ट करते हैं गाइस। तो सबसे पहले एक चीज़ मैं जो नोटिस करी मैंने, यहाँ पे आप देख सकते हो स्केलेटन ट्रैप्स जो है वो थोड़े लो लेवल के हैं, मतलब एक लेवल के हैं, तो इनको दोनों स्केलेटन ट्रैप्स को मैंने अपग्रेड पे डाल दिया। अभी भी दो बिल्डर्स फ्री हैं, तो इन दो बिल्डर्स का कुछ करना पड़ेगा। सबसे पहले थोड़ा सा और लूट मिला है मेरे को ट्रेजरी में, उसे पहले कलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है फाइन। अभी भी दो बिल्डर्स फ्री है। मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे हेल्प लिया जाए। कम ऑन, एक डार्क एलिक्सर ड्रिल लगा सकते हैं, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। और देखते हैं क्या हो सकता है। हमारे पास है स्नीकिंग एयर माइंस अपग्रेड करने के लायक, और स्प्रिंग ट्रैप है। कोई महंगा अपग्रेड मेरे को नहीं दिख रहा है। क्या किया जाए मेरे को समझ में नहीं आ रहा सच बताऊं तो। एक काम करते हैं गाइज, एक और फाइनल अटैक करते हैं और उसके बाद जितना भी लूट मिलेगा थोड़ा सा वॉल करेंगे, थोड़ा कुछ वॉल्स करेंगे, और वॉल्स करने के बाद I think ये जो वॉल्स आपको दिख रहे होंगे 8 लेवल के, ये 5 लाख गोल्ड, मतलब काफ़ी सारे वॉल्स हम कर सकते हैं। तो कुछ वॉल्स करेंगे एंड फाइनली एक ट्रैप या फिर कुछ एक अपग्रेड लगा के मैं आज का वीडियो रैप अप करूंगा। तो चलिए एक अटैक और किया जाए ताकि थोड़ा सा मेरे को गोल्ड और मिल सके, ठीक है। फटाफट एक अटैक कर लेंगे, वैसे ज़्यादा देर तो ऐसा भी लग नहीं रहा है। मैं यहाँ पे पहले अपनी आर्मी ट्रेन कर लूँ, इस पॉइजन को आगे डाल लूँ। चलिए आता हूँ अभी। ओके गाइज, सो फिर से कमाल का लूट मिला है। आप देख सकते हो 5 लाख प्लस गोल्ड और एलिक्सर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। उसके साथ 3000 प्लस यहाँ पे डार्क एलिक्सर भी है। एक मैक्स आउट टाउन हॉल 9 है, बट एक अच्छी बात यह है कि एक डेड बेस है, ज़्यादा प्रॉब्लम हमें नहीं होगा। वैसे डेड बेस ना भी होता तो प्रॉब्लम नहीं था, बट फिर भी थोड़ा हम फोकस्ड अटैक करेंगे। मैं सोच रहा हूँ एंट्री कहाँ से लिया जाए, एक मिनट थोड़ा फिगर आउट किया जाए। ओके चलो नाइस। सबसे पहले एक बेबी ड्रैगन यहाँ पे ड्रॉप करेंगे एंड उसी के साथ एक बेबी ड्रैगन यहाँ पे ड्रॉप करेंगे। ओह my God, मैंने ये सोचा नहीं था कि एयर डिफेंस रेंज में ले लेगा। कम ऑन यार। ओके कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। एक विजर्ड यहाँ पे दोनों कॉर्नर पे ड्रॉप कर रहे हैं, अपने जायंट्स ड्रॉप कर देंगे यहाँ पे स्प्रेड करके, बिल्कुल ही स्प्रेड करेंगे। दो पेका दूर दूर ड्रॉप कर रहा हूँ और उसी के साथ टन्स ऑफ विजर्ड्स यहाँ पे ड्रॉप करूँगा। ओके किंग एंड क्वीन मैं थोड़ा साइड में ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को पता है मेरे जो पेका है वो सेंटर में जाने वाले हैं, या फिर वो भी साइड चले गए हैं, I don't know. <laughs> चलो कोई बात नहीं गाइज। ओके एक पेका दिख रहा है मेरे को, एक पेका दिख रहा है which is I think enough. यहाँ पे फर्स्ट रेज मैं करूँगा अर्ली, रेज बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके सो रेज कर दिया यहाँ पे हमने अर्ली, और किंग बेचारा, ओ my God, बेचारा किंग, बेचारा किंग, बेचारा किंग, ओ हो हो, ऑसम। ओके सो यहाँ पे कर देंगे एक heal which is good. Come on जल्दी वॉल ब्रेक करो। जैसे वॉल ब्रेक करके सारी चीज़ें अंदर जाएंगी वैसे यहाँ पे मैं ड्रॉप कर दूंगा अपना रेज। यस, यहाँ पे जो बॉलर्स मेरे को रेज की वैल्यू लाएंगी मेरे को अभी से पता चल रहा है, मुंह में पानी भी आ रहा है मेरे को देख के। ओके कम ऑन, आप देख सकते हो गाइज सेंटर में क्या तबाही चल रही है, पता नहीं तोड़ फोड़ चल रहा है पूरा। और यहाँ पे एक हील मैं कर दूंगा क्योंकि टाइम लगेगा बॉलर्स को एंड बाकी सारे आर्मी को थोड़ा वॉल ब्रेक करके बाहर निकलने में, तो तब तक ये विजर्ड टावर प्रॉब्लम ना करे, इसलिए मैंने वहाँ पे एक हील कर दिया था। अब कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि विजर्ड टावर निकल चुका है और जितने भी डिफेंस है सारे पॉइंट डिफेंस है, कोई भी अब स्प्लैश डैमेज बचा नहीं है इस बेस में। मोटार है, मोटार का डैमेज इतना कम होता है कि उसको नेगलेक्ट कर सकते हैं ईजिली।
यहाँ पे एक फाइनल विजिट में ड्रॉप कर रहा हूँ and I think this is it guys. यहाँ पे ये हमें एक और ट्रिपल देखने को मिल रहा है और ये लीग भी काफ़ी अच्छा है, मतलब डेट बेसिस बहुत सारा लूट, कलेक्टर लूट, तो ये बहुत सही चल रहा है और ऐसे ही चलते रहे हम लोग तो I think ज़्यादा दिन नहीं लगेगा ये बेस मैक्स होने में। टाउन हॉल 9 में वैसे भी आज के डेट पे कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। इश्यूज़ अभी सबसे ज़्यादा टाउन हॉल 11 एंड 12 में ही है। 10 भी बहुत जल्दी हो जाता है बट 11 एंड 12 में इश्यूज़ बहुत ज़्यादा है, मतलब बहुत ज़्यादा फार्मिंग करनी पड़ती है और बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है सारी चीज़ें, वहाँ पर दिक्कत होती है। तो आप देख सकते हो एक दो शॉट I think, और यस ये डाउन है, ये एक और 3 स्टार और काफ़ी अच्छा लूट निकाला गाइज हमने यहाँ पे। मैं क्रिस्टल लीग में आ चुका हूँ which is good. और गाइज एक चीज़ मैं बताना भूल गया आपको, मैं अब पुश करूँगा इस अकाउंट से चैंपियन तक। क्यों पता, इसका रीज़न है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे प्रोफाइल में आप देख सकते हो मेरा ऑल टाइम बेस्ट 2527। आपको पता होगा मास्टर लीग में 1000 और चैंपियन लीग में 3000 जेम्स मिलते हैं, मतलब टोटल 7000 जेम्स मिलेंगे और टोटल मेरा टोटल 7000 नहीं, टोटल 3000 और मेरा 7000 जेम्स जो है वो पूरा हो जाएगा which is awesome. तो उसके लिए मैं करूँगा ज़रूर। और अब भाई कहाँ से इतना गोल्ड आ गया मेरे पास, my God कहाँ से? ओ अभी अभी सीजन जो चैलेंज है वो खत्म हुआ है, इसी की वजह से मेरे को मिल गया है वो। Oh my god, oh my god, oh my god, ये क्वीन की स्किन देखो गाइज। ओके तो अगर मैं यहाँ पे स्क्रॉल करूँ स्क्रॉल करूँ स्क्रॉल करूँ, करता रहूँ करता रहूँ, तो यहाँ पे क्या नाम है, Valkyrie queen. Oh my god, क्या क्या, ओ भाई साहब क्या स्किन है। चलो कोई बात नहीं, अभी हमें क्या करना है, एक बिल्डर फ्री है जैसे मैं बता रहा था, कुछ वॉल्स अपग्रेड करेंगे हम लोग। तो सेंटर में कुछ ज़्यादा वॉल्स मेरे को दिख नहीं रहे हैं, साइड में वॉल्स हैं, यहाँ पे करते हैं। ओके कम ऑन, 1 2, आप लोग गिन रहे हो मेरे ख्याल से, 3 4 5 6, oh my god कितने सारे कर सकते हैं, 7 8। टाउन हॉल 12 में तो एक वॉल करने से हाल ख़राब हो जाता है, यहाँ पे तो एक के बाद एक करे जा रहा हूँ। पता नहीं आप लोग गिन रहे हो शायद से, मेरे को नहीं, मैं नहीं गिन रहा। आप लोग भी बता देना एक बार कमेंट सेक्शन में कि कितने सारे वॉल्स मैंने किए सब वीडियो पे। ओके कम ऑन, हम लोग और करेंगे, बहुत सारे करने वाले हैं अभी भी। कम ऑन, यस, एक और, I think एक और, फाइन <laughs> एक और, वाह। ओके सो बहुत सारे किए। अब एलेक्सिस से कुछ वॉल्स करते हैं, 1 2 3 4, मेरे को नहीं पता कितनी गोल्ड से कितने किए थे मैंने, वो तो आप लोग बता ही दोगे कमेंट्स में। यहाँ पे एक और यहाँ पे एक और। फाइनली शायद यहाँ पे देखता हूँ कि एलिक्सर से हम गोल्ड माइन 84 लगेगा, ज़्यादा तो लगेगा नहीं, तो 2-3 वॉल और कर सकते हैं I think. मैं एक बस ये लास्ट, अब ज़्यादा हो रहा है <laughs> लालच ज़्यादा कर रहा हूँ मैं। गोल्ड माइन को अपग्रेड पे लगा देते हैं, 12 घंटे का अपग्रेड है, ज़्यादा बड़ा अपग्रेड नहीं है। और this is it guys, this is it. I think कि जितने भी अपग्रेड्स करने थे मैंने, ओ my God, मैंने डार्क स्पेल फैक्ट्री को अपग्रेड पे लगाया था और मैं भूल गया यार, मैं भूल गया, बट कोई बात नहीं, हम फ्रीज ले सकते हैं, एक कैपेसिटी की फ्रीज आ जाती है which is good, not bad, not that bad, क्योंकि एक पॉइजन तो ऑलरेडी मेरे पास सीसी में रहता है। So this is it guys, I hope sure आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और टाउन हॉल 9 का प्रोग्रेस जो है वो मेरा काफ़ी अच्छा चल रहा है, बहुत जल्द हम मैक्स कर लेंगे। मैं मिलता हूँ गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे रहें एंड एज ऑलवेज गाइज, जय हिंद।